मेश राशी मानसिक तनाव आपको रह सकता है वाद विवाद से आपको बचाव करना चाहिए धन के लेंदेन में साबधानी बनाए रखें शनी मंत्र का अगर आप जब करें तो आपके लिए बहुत शुब होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा वृषब राशी तनाव आपका कम होता जाएगा धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं नए काम में इस समय आपको सफलता मिलेगी किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें तो आपके दिन की मुश्किलें कम हो जाएगी शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी करियर की बाधाएं आपकी दूर होंगी धन लाब के योग आपके लिए बने हुए हैं पारिवारिक समस्या आपकी हल होगी खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी जादा शुब होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी पृतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी मानसिक तनाव आपका अब कम होता हुआ दिखाई दे रहा है मेंटली थोड़ी राहत मिलेगी रुके हुए काम आपके पूरे होंगे किसी उपहार का या सम्मान का लाब आपको मिल सकता है एक लोटा जल अगर पीपल के व्रिक्ष में अरपित करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 पृतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंग राशी करियर में किसी तरह की लापरवाही मत करिये वाहन सावधानी से चलाइए पारिवारिक मामलों में शान्ती बनाए रखिये अगर आप शनी मंत्र का जब करें ओम शंग शने शराय नमह तो इस मंत्र का जब करने से आपके मुश्किलें कम हो जाएंगी शुभरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा कन्याराशी कोई शुभ सूचना इस समय आपको प्राप्त होगी करियर में आपको लाब होगा पारिवारिक चिंताएं आपकी दूर होगी खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुभ होगा शुभरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है तो लाराशी काफी सारी दौर भाग आपकी किसमत में इस समय दिखाई दे रही है धन लाब के अच्छे योग आपके लिए बने हुए हैं अगर किसी परिक्षा के परिडाम आने वाले हैं तो वो परिडाम आपके लिए अनुकूल होंगे किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें तो आपके दिन की मुश्किले हल हो जाएंगे शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा विश्चिक राशी स्वास्थ में आपके सुधार होता दिख रहा है करियर में आपके लिए लाब के योग बन रहे हैं रुका हुआ धन इस समय आपको प्राप्त होगा खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा आस्मानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है पच्छत्तर पृतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी बेवज़ा की चिंता हो सकती है महत्वपूर काम इस समय आपके रुक सकते हैं जल्दबाजी में कोई भी निर्ड़े फिलहाल मत लीजिएगा शनी मंत्र का अगर आप जब कर लें ओम शंग शने शराय नमह तो आपका दिन काफी हद तक बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा मकर राशी कोई शुब सूचना इस समय आपको मिल सकती है करियर में आपके लिए सफलता के सुन्दर योग बन रहे हैं और इस समय आपके रुके हुए काम भी पूरे होंगे पीपल के व्रिक्ष में अगर आप जल अर्पित कर दें तो आपके दिन के मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगे शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीतर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी आपके स्वास्त में सुधार होता दिख रहा है सिक्षा पृतियोगिता के मामले में आपको सफलता मिलेगी धन की स्थिती आपके लिए उत्तम बनी रहेगी किसी निर्धन को अगर धन का दान कर दें आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी पृतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी करियर की बाधाएं आपकी दूर होंगी मानसिक तनाव आपका समाप्त होगा इस समय संपत्ति लाब के योग भी आपके लिए बन रहे हैं खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करने आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है नबे प्रतिशत सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है